दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपके Computer या लैपटॉप में जो इम्पोर्टेंट डाटा पड़े होते हैं उसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। दोस्तों ये जो वीडियो बनाने का पर्पज़ है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो, अगर आप इसे स्टार्टिंग से एंड तक देख लेंगे तो ये आपको लाइफ टाइम फ्यूचर तक आपको काफ़ी सपोर्ट करेगी। ऐसे में दोस्तों जो मैं बताने जा रहा हूँ वो हमारे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट जो हमारे डेस्कटॉप या डाउनलोड या कहीं भी मतलब हमारे सी पार्टीशन के जगह पे रखी हुई होती है। और ऐसे में होता है क्या है कि हमारी विंडो क्रैप्ट होने के बाद वो हमारा डाटा हमारे हाथ से चला जाता है और हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। तो दोस्तों उसी के ऊपर मैंने ये वीडियो बनाई है और ये वीडियो ऐसी बनाई है कि आज के बाद आपका कोई भी डाटा हो, चाहे सिस्टम विंडो क्रैप्ट हो या आपका सिस्टम फूक जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, आपका डाटा फिर भी बिना सिस्टम ऑन करे भी आपको आपका डाटा मिल जाएगा उसी टाइम पर ऑन the spot. तो वो कैसे मिलेगा, वो कैसे आपको क्या करना है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिए और ये आपको आपके लाइफ के लिए काफ़ी हेल्पफुल पॉइंट है, तो इसको ज़रूर देखिए।
मेल अकाउंट को लॉगिन कर लेना है फर्स्ट टाइम के लिए। जैसे कि ये आपका जीमेल अकाउंट लॉगिन हो जाएगा दोस्तों। ये आपके पास जीमेल अकाउंट नहीं है तो आप वहाँ पर साइन अप भी कर सकते हैं, वहाँ पे आपको साइन अप का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये क्लिक आ रहा है, इस पर आप क्लिक करके भी आप यहाँ पर एक google drive का ऑप्शन आता है, आप वहाँ पर जा सकते हैं। और या आप यहाँ पर आप google.com में हम चलते हैं, यहाँ पर आपको सिंपली टाइप करना है Google drive. Google drive जब आप टाइप करेंगे तो आपको इस टाइप का एक लोगो नज़र आएगा Google drive का। ये गूगल का एक पार्टीशन हिस्सा है और ये क्या काम करता है यहाँ पर दोस्तों मैं बता देता हूँ। इसको ओपन कर लेते हैं हम। ये हमारा स्टोर एनी फाइल है। देखिए दोस्तों, drive starts your within 15 GB of free Google online store. ये आपका एक तरीके से हार्ड ड्राइव होता है, फ्री ऑनलाइन डाटा सर्वर। आप यहाँ पे अपने कोई भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट यहाँ पे रख सकते हैं अपने जीमेल अकाउंट में। इन फ्यूचर आपको जब भी ज़रूरत होती है आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और आपको इन फ्यूचर मतलब कभी भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके डॉक्यूमेंट कभी हमारी जो हार्ड कॉपी होती है वो हमसे मिस्टेक हो जाती है, खो जाती है। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, यहाँ पर आप स्कैन करके अपने ऑल डॉक्यूमेंट रख सकते हैं। यहाँ इस पर किसी चीज़ का चार्ज नहीं लगता है आपको। और उसके बाद दोस्तों आपको जो जाना है यहाँ पर गूगल टू google drive पर जाना है, गो टू google drive पर।
जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे गो टू google drive पे जाएंगे आप, तो इस तरीके से आपका एक ओपन होकर आ जाएगा आपका जो हार्ड ड्राइव है, गूगल हार्ड ड्राइव कह लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर करना है क्या है, यहाँ पे देखिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको ये दिखा रहा है आपका नो कंप्यूटर्स सिंक। तो आपको यहाँ पर सिंक करना है अपनी डाटा को। तो वो कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है Computer पे और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे लर्न मोर। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे जाना है, Computer पे जाना है, हम विंडोज़ पर क्लिक करेंगे। हमें विंडोज़ के लिए चाहिए। अगर आपका मैक है, मैकबुक है तो आप मैकबुक पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि मेरा एक ये विंडो है तो मैं download backup and Windows sync पे क्लिक करूँगा। जब दोस्तों आपका ये सेटअप पूरी तरीके से इंस्टॉल हो जाएगा तो ये इस तरीके से ओपन होकर आएगा। तो आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और जैसे कि यहाँ पर आपको फर्स्ट टाइम दोस्तों साइन इन करना है। जो भी आपका बैकअप आपके इम्पोर्टेंट डाटा का होगा google drive पे, जिस ईमेल आईडी पे आपको लेना है, यहाँ पर लॉगिन करना है और उसके बाद गॉट it पे क्लिक करना है आपको। और जैसे कि दोस्तों अब ये दिखा रहा है, देखिए कि आपको अपना जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है बाय डिफ़ॉल्ट google drive अपने आप सिंक करके अपने google drive server पे कैसे ले जाएगा। आपको कौन सा फोल्डर सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको ऑप्शंस आ रहे हैं, डॉक्यूमेंट है, डेस्कटॉप एंड पिक्चर्स हैं। तो दोस्तों जो भी आपको लगता है कि हाँ मुझे ये डॉक्यूमेंट इन फ्यूचर कभी भी क्रैप्ट हो जाए, कुछ भी हो, मुझे डाटा मिल जाए, तो आपको वो डाटा यहाँ पे फोल्डर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर चूज़ फोल्डर का भी ऑप्शन आता है आपको। तो यहाँ पर आपका जैसे कि लाइक मैं बता देता हूँ, जैसे मैं चूज़ फोल्डर पर जाता हूँ और लाइक हम अपने मर्जी से भी चूज़ कर सकते हैं। तो मैं ये वाला कर लेता हूँ सिलेक्ट फोल्डर, ठीक है।
ये देखिए अब ये आ गया मेरा यहाँ पर टेक्निकल गुरु से, और मैंने ये वाला फोल्डर सेलेक्ट किया था दोस्तों। ये देखिए अब इस फोल्डर के अंदर लाइक ये सारे फ़ोटोज़ पड़े हुए हैं, ठीक है। ये मेरे पास 7 ये फ़ोटोज़ पड़े हुए हैं। ये सातों फ़ोटो को ऑटोमेटिक सिंक कर लेगा। यहाँ पर हम इसको टिक मार्क कर देते हैं। फोल्डर्स हैं, इसने यहाँ पे बाई सेलेक्ट कर लिया है। और डॉक्यूमेंट में जैसे कि आप यहाँ पर जाएंगे तो ये देखिए ये डॉक्यूमेंट के जितने भी फोल्डर्स होंगे ये बाई सेलेक्ट ये कर लेगा एरिया। और उसके बाद पिक्चर्स पे भी जाएंगे तो आप पिक्चर्स के में जितने भी फोल्डर्स ऑटोमेटिक जाएंगे अपने आप वहाँ से बैकअप ले लेगा। तो जैसे कि लाइक मैं ये सब टिक मार्क हटा देता हूँ और आपको जो भी डाटा इंपॉर्टेंट लगते हैं अपने बाई डेस्कटॉप या डाउनलोड्स ये जो भी है आप यहाँ पर सिलेक्ट चूज फोल्डर करके यहाँ पे भी सिलेक्ट कर सकते हैं आप। तो मैं सिर्फ अपना ये फोल्डर लेता हूँ कि मुझे इसमें काम करना है टेक्निकल गुरु में, और मैं जो भी डाटा अपना इम्पोर्टेंट मैं यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट डालूंगा और ये सिंक करेगा। तो दोस्तों इसे सेलेक्ट कर लिया मैंने। उसके बाद यहाँ दो ऑप्शन आ रहे हैं आपके सामने, photo and video upload size. तो ओरिजिनल क्वालिटी रखी है, काफ़ी है। और यहाँ पे ऑप्शन है upload photo and videos to Google Photos. अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ हैं जो गूगल फ़ोटोज़ पे जाएं तो आप ये इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसे अभी के लिए रहने देता हूँ, नेक्स्ट करते हैं। उसके बाद गॉट it पे क्लिक करते हैं। उसके बाद ये देखिए ये दिखा रहा है आपका sync everything is my drive, मतलब सिंक एवरीथिंग करेगा ये आपका जो भी my drive के अंदर है। तो हम चलते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं। अब ये सिंक एवरीथिंग दिखा रहा है, तो sync only with the folder, मैं एवरीथिंग नहीं करूँगा, मैंने एवरीथिंग सेलेक्ट नहीं किया है, मैंने सिर्फ एक फोल्डर सेलेक्ट किया है। ये देखिए ये अब यहाँ पर आ रहा है। ओके दोस्तों, या इस पर सेलेक्ट करके भी हमने जो सेलेक्ट किया था हम स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये हमारा सिंक करने लगेगा दोस्तों। ये देखिए ये प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। और मैं दिखा देता हूँ ये प्रोसेस इस तरीके से होता है। बाय डिफ़ॉल्ट जब भी आप इंटरनेट से कनेक्टिविटी बनाएंगे ये आपको कुछ नहीं करना है, जो भी आपने फोल्डर सेलेक्ट किया है ये ऑटोमेटिक यहाँ पर कोई नई फाइल आ जाती है, आप यहाँ डालते हैं, ये उस फाइल को भी अपने आप सिंक करके google drive पे रख लेगा। तो ये अभी देखिए इस तरीके से सिंक कर रहा है।
ये देखिए, ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो भी आपने फोल्डर सेलेक्ट किया है ये ऑटोमेटिक सिंक कर रहा है। ये अपने डाटा को Computer से उठा के अपने Google drive पे सर्वर पे लेके जा रहा है, आपके डाटा को सिक्योर कर रहा है दोस्तों, कि आपका कभी भी विंडो क्रैप्ट हो जाए या आपको परेशानी हो, और ऐसे समय पर जब आपको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है अपने इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट की, तो आप कुछ नहीं कर सकते उस कंडीशन में। अब ये इस तरीके से हो गया दोस्तों। तो ये देखिए, इस पर जैसे ये सिंक कर लेगा तो टिक मार्क का ऑप्शन आ जाता है कि Google drive ने इन सारे डॉक्यूमेंट को सिंक कर लिया है। और देखिए दोस्तों, जब आपका ये प्रोसेस हो जाएगा, एक तरीके से Google drive का जब हमने ये इंस्टॉलेशन प्रॉपर कर लिया था तो ये हमारा एक ना Google drive का यहाँ पर पार्टीशन शॉर्टकट्स ओपन होकर आ जाता है कि हमने क्या क्या सिंक कर लिया है, और ये दिखा देता है अपने आप कि हम जो जो डॉक्यूमेंट यहाँ पे सिंक कर लिए। तो ये, और अगर आप चाहें तो आप देखना चाहें कि आपका डाटा किस तरीके से यहाँ से ऑटोमेटिक उठा रहा है, तो मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। को लॉगिन करके यहाँ आपको Google drive open कर लेना है दोस्तों, और आपको ये देखना है, मैं दिखा देता हूँ कि आपका ये वर्किंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कि आपका डाटा बाय डिफ़ॉल्ट Computer से Google drive उठा रहा है कि नहीं उठा रहा है। इस पर चलते हैं गो टू Google drive पे। तो दोस्तों ये आपका Google drive open हो जाता है और आपको डायरेक्टली आपको यहाँ Computer पे देखना है। हम Computer से हमने कनेक्टिविटी जो बनाई है वो चेक करना है कि यहाँ काम हो रहा है कि नहीं। ये देखिए दोस्तों, आप यहाँ पे जब Computer पे क्लिक करेंगे तो यहाँ my laptop पे जाइए, ये देखिए टेक्निक, ये देखिए क्यों कैसा लगा दोस्तों आपको ये ट्रिक और ये टेक्निकल सपोर्ट्स देख रहे हैं आप। आपका बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आपका सारा डाटा सिंक होके Google drive server में आ चुका है। चाहे आपकी एक्सेल शीट हो या आपका कोई PDF file हो या हैवी कोई भी फाइल हो आपकी किसी भी फॉर्मेट में, आप इस तरीके से किसी भी एक फोल्डर में रख के उसको सिंक करके आप बाय डिफ़ॉल्ट Google drive आपकी इतनी हेल्प करता है कि आपके डाटा को सिक्योर करता है। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको काफ़ी अच्छी लगी और आपको काफ़ी हेल्प करी, इन फ्यूचर हेल्प दे रही है, तो दोस्तों इस Channel को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए कि आगे किसी के काम आ सके।